हेलो और नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका एक बार फिर से SN News पर। जी हां दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 2023 में होने वाले त्रिपुरा, मेघालय, Nagaland, कर्नाटक विधानसभा चुनाव के Opinion Poll के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। त्रिपुरा, मेघालय, Nagaland और कर्नाटक में किसकी बन रही है सरकार, कौन मारने जा रहा है बाजी। जी हां दोस्तों, 2023 में इन राज्यों में छिड़ेगी चुनावी जंग, कहीं बीजेपी की सरकार तो कहीं कांग्रेस का राज। हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां एक आम आदमी की जिंदगी सियासत से काफी ज्यादा जुड़ी होती है। इस मुल्क में हर 4 से 6 महीने पर कोई ना कोई बड़ा चुनाव होता ही रहता है। साल 2023 की बात करें तो देश के कम से कम 10 राज्यों में विधानसभा चुनाव है। इन राज्यों में त्रिपुरा, मेघालय, Nagaland, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम, राजस्थान, तेलंगाना और संभवतः जम्मू कश्मीर भी हो सकता है। इनमें से कुछ राज्यों में देश की सबसे बड़ी पार्टी यानी कि बीजेपी की सरकार है, तो कई राज्यों में दूसरे दल सत्ता में हैं। आइए एक एक करके इन राज्यों की सियासत, हालचाल और Opinion Poll यानी कि जनता की राय इस बार किसे वोट देने की है। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं त्रिपुरा की। त्रिपुरा में यानी कि भारत में इस साल चुनावी सीजन की शुरुआत उत्तर पूर्व के राज्यों में होनी है। इन राज्यों में सबसे बड़ा सूबा त्रिपुरा है, जहां बीजेपी के नेतृत्व में एक गठबंधन सरकार है। साल 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने अकेले दम पर बहुमत हासिल किया था। विप्लव कुमार देव के नेतृत्व में सरकार बनाई थी। बाद में 5 मई 2022 को बीजेपी ने माणिक्य साहा को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठाया। त्रिपुरा में फरवरी 2023 में चुनाव हो सकता है। दोस्तों बात कर लेता है मेघालय की। मेघालय में फरवरी 2023 में मेघालय में भी विधानसभा चुनाव हो सकता है। 60 विधानसभा सदस्यों वाली मेघालय विधानसभा में कोनराड संगमा के नेतृत्व में नेशनल पीपल पार्टी की गठबंधन सरकार है। इस गठबंधन सरकार में United Democratic Party, People Democratic Party, fund और भारतीय जनता पार्टी शामिल है। दोस्तों वहीं बात कर लेते हैं Nagaland की। Nagaland में साल 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में एनडीपीपी ने 60 में से 18 सीटें जीती थी और 12 सीटों पर जीतने वाली बीजेपी की मदद से गठबंधन कर सरकार बना ली थी। इन चुनावों के बाद एनडीपीपी के नेता नेतन्याहू रियो मुख्यमंत्री बने। Nagaland में एक बार फिर फरवरी 2023 में चुनाव हो सकते हैं। बात कर लेते हैं कर्नाटक की। जी हाँ दोस्तों, आज सब Opinion Poll के एक साथ बताने वाले हैं, तो यहाँ पर कर्नाटक की भी बात होने वाली है। कर्नाटक में दक्षिणी भारत के सबसे बड़े राज्यों में से एक कर्नाटक में मई 2023 में चुनाव हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से आपको बता देते हैं, कर्नाटक राज्य में मई 2023 में किसी भी वक्त चुनाव हो सकते हैं। 2018 के विधानसभा चुनाव में किसी को भी बहुमत नहीं मिला था, जिसके बाद कांग्रेस और जेडीयू के समर्थन से यानी कि समर्थन दिया था और कुमार स्वामी मुख्यमंत्री बने थे। हालांकि बाद में बीजेपी सरकार बनाने में कामयाब हो गई थी और पहले येदियुरप्पा और बाद में बसवराज बोम्मई को मुख्यमंत्री बनाया गया था। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं एक एक करके इन राज्यों के Opinion Poll के बारे में, यानी कि सबसे पहले बात कर लेते हैं कर्नाटका की। कर्नाटका में 224 सीटें हैं और इस लिहाज से देखा जाए तो किसे कितनी सीट मिलेगी तो एक एक करके जानकारी छान लेते हैं। सबसे पहले निकल के आ रहा है कर्नाटक राज्य का Opinion Poll, यानी कि दस, दो सौ चौबीस में से 10 विधानसभा सीटों का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी को 5 सीटें और 3 सीटों पर कांग्रेस पार्टी, जेडीएस यानी कि जनता दल यूनाइटेड को यहाँ पर 2 सीटें और आम आदमी पार्टी के संयोजन अरविंद केजरीवाल को 0 और अन्य पार्टी को भी यहाँ पर 0 0 सीट का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं मेघालय की। मेघालय में 60 विधानसभा सीट है। 60 में से अब तक 5 विधानसभा सीट का Opinion Poll यानी कि जनता की राय आपके सामने समक्ष रखी जा रही है। आपके समक्ष इस जनता की राय के अनुसार देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी यानी कि आईएनसी के खाते में 0, एनपीपी को यहाँ पर 2 सीटें मिल सकती है, यूडीपी के खाते में 0 और बीजेपी को यहाँ पर 3 सीटों पर बढ़त मिल सकती है, आईएनडी के खाते में 0 और अन्य पार्टी का यहाँ पर सुपड़ा साहब हो सकता है। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं त्रिपुरा राज्य की 60 विधानसभा सीट में से 6 विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर बीजेपी खाते में 4, सीपीआईएम को 1 सीट मिल सकती है, आईएनसी को 1 सीट, टीआईपीआरए को यहाँ पर 0 सीट, आम आदमी पार्टी खाते में 0 सीट, अन्य पार्टी को यहाँ पर 0 0 सीट। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं Nagaland की। नेफ्यू रियो की पार्टी एनडीपीपी को यहाँ पर 3 सीटें, वहीं भारतीय जनता पार्टी के नेता तेमजेन को यहाँ पर 3 विधानसभा सीटों पर जीत हासिल हो सकती है। और वहीं बात कर लेते हैं एनपीएफ टीआर जेलेलिंग को यहाँ पर मिल सकती है 2 सीटें, कांग्रेस पार्टी के राहुल गांधी को 0 और आम आदमी पार्टी के संयोजन अरविंद केजरीवाल को भी 0 सीट का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं वापिस से कर्नाटक का Opinion Poll निकल के आ रहा है 30 विधानसभा सीटों पर, यानी कि 224 विधानसभा सीटों में से 30 विधानसभा सीट का Opinion Poll आपके सामने रखा जा रहा है। इस Opinion Poll के लिहाज से देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी को 15 सीटें, कांग्रेस पार्टी के खाते में यहाँ पर जा सकती है 10 सीटें और जेडीएस के खाते में 5 सीटें, आम आदमी पार्टी के संयोजन अरविंद केजरीवाल को 0 और अन्य पार्टी को 0 0 सीट का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं मेघालय की। मेघालय की 60 विधानसभा सीट है और यहाँ पर 60 में से 12 विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो आईएनसी के खाते में एक, एनपीईएफ के खाते में चार, यूडीएफ के खाते में जीरो, बीजेपी के खाते में सात, आईएनडी के खाते में जीरो और अन्य पार्टी को जीरो जीरो सीट है। त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा में साठ में से पंद्रह विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर बीजेपी खाते में आठ, एनआईएम के खाते में चार सीटें और कांग्रेस पार्टी को एक सीट और टीआईपीआरए के खाते में एक सीट, आम आदमी पार्टी के खाते में जीरो और अन्य पार्टी को एक सीट मिल सकती है। बात कर लेते हैं, जी हाँ दोस्तों, बात कर लेते हैं कर्नाटक विधानसभा की दो सौ में से उनसत्तर विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी को पैंतीस सीटें, कांग्रेस पार्टी के नेता को इक्कीस सीटें, जेडीएस के खाते में बारह सीट और आम आदमी पार्टी को जीरो और अन्य पार्टी को एक सीट मिल सकती है। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं मेघालय की। मेघालय की साठ में से पच्चीस विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज्यादा सीटें यानी कि ग्यारह सीटें, यूडीपी के खाते में एक सीट, एनपीईएफ के खाते में, ईपी के खाते में आठ सीटें और आईएनसी खाते में पांच सीटें और आईएनडी खाते में जीरो और अन्य पार्टी को जीरो जीरो सीट। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं अगले राज्य की यानी कि त्रिपुरा की साठ में से अट्ठाईस विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर बीजेपी खाते में सोलह, एनसीपीआईएम के खाते में दस, आईएनसी खाते में एक, टीआईपीआरए के खाते में एक सीट, आम आदमी पार्टी को जीरो, अन्य पार्टी को एक सीट मिल सकती है। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं Nagaland की साठ में से तेईस विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर आठ पर नेफ्यू रियो को मिल सकती है, बीजेपी खाते में नौ सीटें, एनपीएफ के नेता टीआर को यहाँ पर मिल सकती है छह सीटें, कांग्रेस पार्टी को जीरो और अन्य पार्टी को जीरो सीट का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेता है कर्नाटक की दो सौ चौबीस सीटों में से एक सौ चौदह विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी को पचपन विधानसभा सीटों पर जीत हासिल हो सकती है और पैंतीस विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी, तेईस विधानसभा सीटों पर जेडीएस, आम आदमी पार्टी के संयोजन अरविंद केजरीवाल खाता खोलने में असमर्थ और अन्य पार्टी को एक सीट मिल सकती है। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं मेघालय की। मेघालय की साठ में से अड़चास विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। आईएनसी खाते में पंद्रह, एनपीईपी के खाते में बारह सीटें, यूडीपी खाते में एक सीट और बीजेपी खाते में बीस विधानसभा सीटें, आईएनडी खाते में जीरो और अन्य पार्टी को यहाँ पर जीरो जीरो सीट का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं त्रिपुरा राज्य की। त्रिपुरा की साठ विधानसभा सीट में से अब तक पैंतालीस विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर बीजेपी खाते में अट्ठाईस, सीपीआईएम के खाते में बारह, कांग्रेस पार्टी को यहाँ पर एक सीटें, टीआईपीएआरए के खाते में दो सीटें, आपके खाते में जीरो और अन्य पार्टी को दो सीट मिल सकती है। Nagaland की, जी हाँ दोस्तों, Nagaland की साठ यानी कि सभी साठ विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। नेफ्यू रियो को यहाँ पर चौदह विधानसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी के नेता तेमजेन को यहाँ पर मिल सकती हैं। अट्ठाईस विधानसभा सीटें यानी कि भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर जीत के बहुत करीब यानी कि गठबंधन करना पड़ सकता है फिर से एनडीपीपी को फिर से समर्थन में लाना पड़ सकता है। और इस लिहाज से देखा जाए तो यहाँ पर फिर से भारतीय जनता पार्टी और एनडीपीपी के सरकार बन सकती है, यानी कि फिर से भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी की सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है Nagaland में। वहीं दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं कर्नाटक की सभी 224 विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। जनता की राय के अनुसार 120 विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी, तो वहीं कांग्रेस पार्टी के नेता को यहाँ पर 70 विधानसभा सीटें और 33 विधानसभा सीटों पर एच डी कुमार स्वामी, तो वहीं आम आदमी पार्टी के संयोजन अरविंद केजरीवाल को जीरो और अन्य पार्टी को एक सीट मिल सकती है। कर्नाटक की बात करें तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत की सरकार बनाती हुई दिखाई दे रही है। कांग्रेस पार्टी और जेडीएस कहीं भी बीजेपी के पीछे दिखाई नहीं दे रही है। इस बार भी फिर से दोहरा सकती है भारतीय जनता पार्टी अपना दौर। वहीं बात कर लेता है मेघालय की सभी 60 विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर देखा जाए तो किस पार्टी की कितनी सीट मिल रही है, तो कांग्रेस पार्टी इनके आईएनसी खाते में 15 सीटें, एनपीईपी के खाते में 14 सीटें, यूडीपी खाते में एक सीट और बीजेपी खाते में 30 विधानसभा सीटों के साथ जीत हासिल कर पहली बार पूर्ण बहुमत की सरकार बना सकती है, या फिर एक आध सीट पर उसे गठबंधन करना होगा। बीजेपी यानी कि फिर से बीजेपी की सरकार मेघालय में बनती हुई दिखाई दे रही है, गठबंधन वाली सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है। त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा में 60 विधानसभा सीट है, 60 में से भी 60 विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी की सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है। त्रिपुरा में माणिक साहा को फिर से मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठा सकती है त्रिपुरा की जनता। और सीपीआईएम के खाते में मात्र 15 सीटें, कांग्रेस पार्टी को 3 सीटें, टी टी I P R A के खाते में 2 सीटें, आपके खाते में 0 और अन्य पार्टी को यहाँ पर 2 सीटें मिल सकती हैं। उम्मीद है जानकारी अपडेट आपको मिल गई होगी। प्लीज दोस्तों अपने वीडियो के नीचे का लाल बटन दिया और उस पर क्लिक किया, चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, जय किसान, वंदे मातरम। Thank you दोस्तों।